नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूँ। और जो कंपनी इसके ऊपर मैंने खुद एज स्विंग बेसिस में ट्रेड लिया था, उसका फाइनल टारगेट अचीव भी हो चुके हैं। किस पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने उसके अ, उसको एंट्री लिया और किस लेवल तक मैंने होल्ड किया, वो मैं आप, आज आपके साथ शेयर करूँगा। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं डिस्कशन करूँगा मोतीलाल ओसवाल के बारे में। तो Motilal Oswal financial services finally मुझे टारगेट अचीव हो चुके हैं और वो भी थर्टी परसेंट के ऊपर रिटर्न मिला और वो भी थर्टी सेवन डेज़ के अंदर अंदर। तो इतने कम टाइम के अंदर अंदर इतना अच्छा खासा रिटर्न क्यों मिला और कब आपको पता चलेगा कि इस तरीके से स्टडी मतलब कंपनीज के ऊपर आपको जल्द से जल्द टारगेट मिलने का चांसेस है। सबसे पहले कंपनी का वैल्यूएशन आपको चेक करना पड़ेगा। अगर वैल्यूएशन को देखो तो कंपनी का पी रेशियो एकदम सस्ता है और कंपनी का आर ओ सी आर तो ठीक है, इनकम भी ज़बरदस्त है। हाँ, मान ही लेता हूँ कंपनी के पास कर्जा है, क्योंकि कंपनी का नाम में क्या है, फाइनेंशियल सर्विसेज, मतलब कंपनी के तो फाइनेंशियल सर्विसेज मतलब एक एन बी एफ सी है, तो एन बी एफ सी में कर्जा तो रहेगा। तो जो लोग दिक्कत में था कि एक्चुअली इतना कर्जा है क्या करें, तो एक्चुअली कंपनी एन बी एफ सी है तो उसको दूसरों को लोन देने के लिए खुद को तो लोन लेना ही पड़ेगा। तो एन बी एफ सी के हिसाब से कंपनी परफॉर्मेंस वाइज ठीक ठाक है। अभी कंपनी के ऊपर सबसे पहले मैं चार्ट आपके साथ शेयर कर लेता हूँ। देखिए, जिस पैटर्न्स को यूज़ करके मैंने काम किया वो पैटर्न्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। देखिए यहाँ पे एक, दो, तीन और चार, इस चार बाइंग कैंडल के बीच में कोई भी रेड कैंडल नहीं बना। ध्यान से मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। देखिए एक, दो, तीन, चार, ये चार के चार बाइंग कैंडल के बीच में कोई भी ग्रीन कैंडल नहीं बना। और इसके लिए मैंने एक रेंज को मार्किंग किया, top level and bottom level. तो जब रेंज को मार्किंग किया तब रेंज निकल के आया कितना, करीबन thirty six point nine three percent. तो मेरा एंट्री कहाँ पे बना, जब भी शेयर नीचे आकर इस लेवल को टच करेगा तब बनेगा एंट्री और इस हाई लेवल तक बनेगा टारगेट। तो इजीली वो टारगेट को अचीव किया, ऑलमोस्ट अचीव किया। तो कितने दिनों में किया वो भी मैं आपको बता दूं। एंट्री लेवल कुछ, अ, twenty sorry fifteenth of July में हुआ। वहाँ से लेकर कंपनी जो टारगेट किया ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट थर्टी सेवन डेज में ही थर्टी सिक्स परसेंट का रिटर्न मिला। और वो भी कब मिला, पिछले दिनों में इक्कीस तारीख को मिला है। तो कहने का मतलब है, अगर आप जिस स्ट्रेटजीज को ढूंढ रहे हैं, आप जिस स्ट्रेटजीज के ऊपर काम करते हैं, उसके ऊपर भरोसा रखिए। तो इस कंपनी इतना जल्द से जल्द टारगेट क्यों दिया, उसके पीछे रीज़न देख लीजिए, वो है क्वार्टरली रिजल्ट। क्योंकि रिजल्ट बहुत शानदार था, एक्सपेंस मिटाने के बाद नेट प्रॉफिट भी शानदार था, फिर भी शेयर में इतना बड़ा फॉल हो गया। तो जब सब कुछ ठीक-ठाक है तो उस कंपनी के शेयर में अगर कुछ कारण के वजह से गिरावट हो रहा है तो कभी ना कभी वो बाउंस बैक करेगा। हाँ, मैं ऑब्वियसली शॉक्ड हूँ क्योंकि इतने जल्द से जल्द इतना शानदार रिटर्न मिलेगा ऐसे मैंने सोचा नहीं था। तो चीज़ों को अगर समझा जाए तो कंपनी बेस्ट तरीके से यहाँ पे एंट्री और टारगेट दिया है और उसी बेसिस में आपको कंपनी इसके ऊपर कंटिन्यू करना होगा। तो मेरे डेटा के हिसाब से मैं ज़रूर कहूँगा आपको कभी भी इस तरीके से काम करना है तो सबसे पहले सारे चीज़ों को आपको स्टडी करना होगा। जैसे और एक डेटा मैं आपको दिखाऊंगा कि कंपनी के ऊपर दम कितना है। आप देख सकते हैं कर्जा इस बार बढ़ा और लोगों के मन में जो डाउट है कि 13,700 करोड़ का कर्जा ले लिया, क्या वो मिटा सकते हैं? तो देखिए पहले 8,700 करोड़ का खुद के हाथ में रिजर्व है, 600 करोड़ का कंपनी के हाथ में एसेट है। तो 8,700 और 600 करोड़ ऑलमोस्ट आप बोल सकते हैं 9,100 करोड़। तो चलो अभी भी तो बाकी है पैसा, तो वो कहाँ से मिलेगा, चलो वो भी दिखा देता हूँ। देखिए कंपनी के हाथ में कैश कितना है, 12,000 करोड़। तो कैश ऑफ कैश इक्विवेलेंट कितना है, 12,000 करोड़। तो कंपनी एक चुटकी में खुद के कर्जे को मिटा सकते हैं। तो जो लोगों के मन में डाउट होता है कि इतना ज़्यादा कर्जा ले लिया तो क्या वो मिटा सकते हैं? हाँ बिल्कुल मिटा सकते हैं। तो इस चीज़ों को आपको सबसे पहले समझना होगा। तो आपके क्या व्यू है इस कंपनी के ऊपर जरूर कमेंट्स करना। फिलहाल के लिए मेरा कोई एंट्री तो फिर से नहीं बना, क्योंकि मैं एंट्री तब लेने वाला हूँ यहाँ पे अगर बिग कप तो बन चुके हैं, अगर छोटा सा एक हैंडल पैटर्न क्रिएट करे तो मैं फिर से एक बार फ्रेश एंट्री लेने जा रहा हूँ। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है पॉलीकैब। देखिए पॉलीकैब के भी सेम टू सेम हालत है। कंपनी के ऊपर जब करेक्शन हुआ था, एक बिग जर्नी होने के बाद एक रिटेस्टमेंट हुआ था, तभी मैंने आपको बताया था कि ये रिटेस्टमेंट सिर्फ प्रॉफिट बुकिंग के ऊपर है, यहाँ से नीचे नहीं जाएगा। और जब भी सपोर्ट लेवल को टच किया और सपोर्ट, सपोर्ट लेवल को टच करने के बाद एक हैमर जैसे कैंडल पैटर्न क्रिएट हुआ, तब एक डेटा क्लियर देखने को मिला कि कंपनी इसके ऊपर जिस तरीके से सिचुएशन बना है, जिस तरीके से स्ट्रैटेजीज बना है, उस बेसिस में कंपनी में एक अच्छा खासा यहाँ से बूस्ट देखने को मिल सकता है। तो पॉलीकैब के ऊपर जिस तरीके से यहाँ पे बाउंस बैक किए थे, उसके बाद करेक्शन हुआ, उसी तरीके से देखिए फिर से एक बार रिकवरी भी करेगा। और बड़े इंस्टीट्यूशन जेफरीज ने इसका टारगेट भी कुछ इस हाई लेवल के ऊपर रखा, तो इजीली वो लेवल एक्चुअली जेफरीज ने जो टारगेट रखा वो 8,415 रुपीज़ के आसपास, इतने बड़े टारगेट उन्होंने रखा, तो इस लेवल तक क्या जाएगा? जरूर जाने का चांसेस है, क्योंकि कंपनी में दम है। कितना दम है आप खुद ही क्वार्टर रिजल्ट में देख सकते हैं। 3,800 करोड़ से 4,600 करोड़ तक कंपनी का सेल्स हुआ। मान लेते हो पिछले क्वार्टर के तुलना से छोटा मोटा सेल्स कम हुआ, और अभी भी कंपनी का जो प्रॉफिट है वो भी देखिए कंटिन्यूसली कंपनी मेंटेन कर रहा है। तो कुछ कंपनीज में ऐसा होता है कि हर टाइम, हर साल में, हर क्वार्टर्स में खुद को अलग लेवल में रिप्रेजेंट करता है और जिसके चलते कंपनी में अच्छा खासा ग्रोथ आते हैं। अभी लोगों के मन में जो डाउट है वो यहाँ पे क्लियर हो जाएगा, क्योंकि सेल्स का ग्रोथ लास्ट ट्वेल्व मंथ में एंड प्रॉफिट का ग्रोथ वो भी लास्ट ट्वेल्व मंथ में अच्छा खासा यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिला। 24% टिल टू मंथ में एंड 23% टिल टू मंथ में, तो दोनों में ही अच्छा खासा ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिले, जिसके कारण सी ए जी आर के जो परसेंटेज है वो भी धमाका जैसा परफॉर्मेंस दिया। एक साल में 36%, पाँच साल में पचपन परसेंट, सॉरी, पाँच पाँच साल में सिक्सटी सिक्स परसेंट और तीन साल में फिफ्टी फाइव परसेंट, मतलब एक अलग लेवल का कंपनी का प्रॉफिट जनरेट हुआ, मतलब अलग लेवल का रिटर्न जनरेट करके दिया।
अभी इस कंपनी के ऊपर दो चीज़ों को आपको समझना पड़ेगा। पहले देखिए इस कंपनी के ऊपर प्रमोटर ने तो माल सेम टू सेम रखा, म्यूचुअल फंड ने क्या किया, कुछ क्वांटिटीज़ को बेच दिया, मतलब साढ़े सात आठ परसेंट से होल्डिंग को पाँच परसेंट लेके आए। और उसी तरीके से अगर एफ I S के डेटा देखूँ तो साढ़े पाँच परसेंट से अराउंड साढ़े तेरह परसेंट का होल्डिंग देखने को मिले। मतलब इंस्टीट्यूशन इस कंपनी के ऊपर अच्छा खासा क्वांटिटी को सेल अप किया और इस तरीके से अच्छा खासा क्वांटिटी को सेल अप करने के कारण कंपनीज के ऊपर इंस्टीट्यूशन ने एक इंस्टीट्यूशन ने सेल किया और दूसरे ने बाई किया। मतलब कंपनी में दम है, इसीलिए कंपनी के ऊपर इंस्टीट्यूशन बने रहना चाहते हैं। तो बाकी इस कंपनी के ऊपर मेरा व्यू आपके साथ शेयर किया हूँ, आपका व्यू क्या है मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं। नेक्स्ट जो कंपनी है और एक कंपनी जिसका नाम है JUSTDIAL. Finally JUSTDIAL के ऊपर भी टारगेट अचीव हो चुके हैं। देखिए सब कुछ पेशेंस का गेम है और सब कुछ आपको एनालिसिस का गेम है। अगर आप सही तरीके से सही ढंग में एनालिसिस किए और उसके ऊपर पेशेंस के साथ बने रहे तो आज नहीं तो कल उसको टारगेट आपको मिलेगा। जैसे पैटर्न यहाँ पे क्या बना था, शोल्डर, उसके बाद बिग हेड बने, उसके बाद दो बार शोल्डर बने और फाइनली क्या हुआ, ब्रेकआउट भी हुआ, ब्रेकआउट कंफर्मेशन भी हुआ, रिटेस्ट किया, उसके बाद कंपनी धीरे धीरे करके इसका टारगेट को भी अचीव किए। तो बेस्ट तरीके से यहाँ पे टारगेट का अचीव किया और शानदार तरीके से यहाँ पे टारगेट को मिला। तो मुझे लगता है जिस तरीके से कंपनी का परफॉर्मेंस हुआ है वो कितने दिनों में टारगेट का अचीव किया। देखिए जब ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट कंफर्मेशन हुआ, तब मैंने एंट्री नहीं लिया, मैं एंट्री तब लिया जब इसका रिटेस्टमेंट हुआ। तो रिटेस्टमेंट से अगर मैं टारगेट तक देखूँ तो ऑलमोस्ट जो टारगेट मिला है वो 74 डेज में, और कितना परसेंटेज का रिटर्न मिला, 44% के आसपास। तो एक बेहतरीन एक टारगेट अचीव हुआ है, एक बेहतरीन परफॉर्मेंस हुआ है। सिर्फ परफॉर्मेंस ही अच्छा नहीं हुआ, कंपनी के परफॉर्मेंस भी अच्छा है। जैसे इस चीज़ों को आप देखेंगे तो कंपनी का जो क्वार्टर रिजल्ट है अगर वो देखेंगे तो कंपनी का क्वार्टरली आप रिजल्ट देख सकते हैं। कंपनी इस बार हाईएस्टली सेल्स जनरेट किया, जो आज तक की सबसे ज़्यादा सेल्स है। और उसी तरीके से कंपनी के एक्सपेंस भी मिटाने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट भी इस बार हाईएस्ट देखने को मिला, जो आज तक की सबसे हाईएस्ट नेट प्रॉफिट है। जब कोई कंपनी इतने अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर रहा है, उसका अर्निंग पर शेयर साढ़े नौ रुपीज़ से डायरेक्टली साढ़े सोलह रुपीज़ हो चुके हैं, तो एक ग्रोथ तो यहाँ पे दिख रहा है। और उसके साथ साथ अगर बैलेंस शीट को भी चेक किया जाए तो देखिए कर्ज एकदम ज़ीरो है। और उसके साथ साथ एक पॉइंट्स और भी चेक किया जाए कि कंपनी कितना फिक्स्ड एसेट को परचेज किया, तो इस बार छोटे मोटे फिक्स्ड एसेट को परचेज किया पंद्रह करोड़ के आसपास। और उसी हिसाब से अगर मैं कंपनी के कर्जे के बारे में बात करूँ तो देखिए proceed from borrowings and proceed from मतलब पेमेंट्स फ्रॉम बॉरोइंग्स, मतलब कितने कर्जा लिया गया और कितने कर्जा पेमेंट किया गया, तो दोनों ही जीरो दिखेगा, क्योंकि पहले एक बार कर्जा लिया गया था, उस कर्जे को वो पूरा का पूरा मिटा दिया, मतलब कोई भी कर्जा कंपनी लेकर नहीं चल रहा है। तो ये कंपनी का खासियत पॉइंट है और इसी कारण के वजह से कंपनी का अच्छा खासा ग्रोथ हो रहा है। तो फिलहाल के लिए मेरा कोई अभी फ्रेश एंट्री नहीं बनेगा, क्योंकि जो पैटर्न्स क्रिएट हुआ है उस पैटर्न्स के अकॉर्डिंग मैं अगर देखूँ तो ऑब्वियसली एक स्ट्रैटेजीज तो बना है। वो स्ट्रैटेजीज में बात करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लंबा जर्नी के हिसाब से क्या बना, एक कप बन चुके हैं। और उसी बेसिस में अगर मैं और भी देखूँ तो यहाँ पे छोटा सा क्या बना, एक हैंडल भी बन चुके हैं। तो कप विद हैंडल हैंडल्स तो बना है। और फाइनली देखिए यहाँ पे ब्रेकआउट भी हुआ, ब्रेकआउट कंफर्मेशन भी हुआ और रिटेस्ट भी किया। तो मैं फर्स्ट टाइम एक एंट्री लेकर रखा था तो मैंने एंट्री नहीं ले पाया, सेकेंड एंट्री। अगर यहाँ पे फिर से एक बार रिटेस्ट करे तो मैं कुछ डिसीजन यहाँ पे फिर से लेने वाला हूँ। तो आपके क्या व्यू है जरूर मुझे कमेंट्स करना। नेक्स्ट जो कंपनी उसके बारे में बात करूँ, उसका नाम मारुति इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड। तो मारुति इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड एक छोटा सा कंपनी है, क्योंकि इसका चार्ट के बारे में बात करूँ तो कंपनी सोलह रुपीज़ से चालीस तक जर्नी किया, वो भी एक साल के अंदर अंदर। शायद इसीलिए मैनेजमेंट ने एक बड़ा डिसीजन लिया। वो, वो भी देखिए SPLIT एंड बोनस तो पहले ही दे चुके हैं अगस्त मंथ में। अभी फिर से बताया जा रहा है यहाँ पे जो दो का फेस वैल्यू है, इस दो का फेस वैल्यू को फिर से वन इस टू टू रेशियो के बेसिस में SPLIT देने जा रहा है। तो इसका डेट अभी तक मेंशन नहीं किया गया, तो इतने जल्द से जल्द वो SPLIT देगा कि नहीं देगा वो तो आपको बाद में पता चलेगा। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना। और ये वीडियो टोटली एजुकेशन पर्पस में था। अगर आपको किसी कंपनी के ऊपर काम करना है तो आपके financial Advisor के साथ बातचीत करके ही काम करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।